कॉलिफायर में स्कॉटलाइंड का वार्ड चार बार की चैंपिन हो गई वर्लकप से बाहर पहली बार हिस्ट्री में हमें वर्लकप के लिए वेस्ट इंडीज कॉलिफायर करती हुई नजर नहीं आएगी क्योंकि इस बार वेस्ट इंडीज वर्लकप के लिए कॉलिफायर नह फार की मुकाबले चल रहे थे West Indies और Scotland के बीच मुकाबला था जिसमें Scotland में West Indies को काफे ही बुरी तरीके से धोडाला अगर बात करें इस मुकाबले के scorecard की तो West Indies के एवल 181 रनों पर all out हो गई यहां पर जेसन होल्डर ने इनकी टीम से हाई स्कोर बनाए 79 बॉलों में 45 रन्स और रोमारियो शेफर्ड ने इनका साथ दिया 43 बॉलों में 36 रन्स यहां पर किसी का अर्श तक भी नहीं लगा Scotland की भैतरीन गेन बाजी की वज़े से Scotland की गेन बाजी में Brandon McMillan ने 9 ओवरों में 32 रन देकर 3 विक्टे चटकाई तो भही मार्क वाट ने 7 ओवरों में 25 रन देकर 2 विक्टे चटकाई Scotland जम बल्ले बाजी करने के लिए आया तो मात्र तीन विकेट अपनी खोकर 185 रन बना दी और यह मुकाबला Scotland जीत गई और यहीं पर एक बार फिर से points table में changes नजर आ गई पहले नंबर पर श्रुलंका थी वो अभी भी है तीन मैच खेले है तीनों जीती है 6 points के साथ दूसरे पर है जिंबावे जिसने अपने तीन मुकाबले खेले है तीनों जीती है 6 points के साथ तीसरे पर आ गई है अब Scotland जिसने एक हारी है 4 point के साथ चौते परह निदालान जिसने तीन मुकाबले खेले हैं एक जीती जिती है दो हाई है दो point के साथ पांचो पर अग्रे वेस्ट इंडी जिसंने तीन मुकाबले खेले हैं और जीनों ही हारी है телеф generous पॉइन केसा वेस्टियले पहले भी आल्मोस्ट भार हो ह धिखे थी कि कि सायर से कोई चमतकार हो जाए और वेस्ट इंडीस आजाए वह चमयतकार नहीं हुआ और वेस्ट इंडीस quAS के लिए नहीं करी अब बेस्ट इंडीस हमें वर्लकप के लिए तो नहीं दिखेगी लेकिन जो जिंबावे और शुलंका हमें कनफर्म लग रही थी उनको टकर देने के लिए अब स्कॉटलाइड उपर आ गई है शुलंका जिंबावे स्कॉटलाइड तीनों टीमों के पास अपने दो-दो मुकाबले अभी बचे हैं अगर स्कॉटलाइड अपने दोनों जिंबावे में से किसी एक टीम को रिप्लेस कर सकती है लेकिन अगर शुलंका और जिंबावे दोनों ही टीमें अपने दोनों मुकाबले जीर गई तो उन दोनों के 10 पॉइंट हो जेंग और वो दोनों टीमें कर जाएगी वर्लकब के लिए कौलिफायर अब लोग मुझे कि इस बार वोल्लकब में चार बार की चांपिर हमें नहीं दिखने वाली है कितना बड़ा असर पड़ सकता है यहां पर वोल्लकब में वेस्ट इंडीस के फैंस पे साथ ही जो वर्लकब के टीम्स कौलिफायर करेंगी उनके लिए अपके दनादा एक्साइटेड है मुझे फट फट चे कॉम्ट में जरूब बताइए आप देखे लिए तो फान स्पोर्ट इस परिए को लाइक कॉमेंट और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना